जयकारा शेरां वाली दा बोल साचे दरबार की जय। दूसरे नवरात्रे में माँ ब्रह्मचारिणी की पूजा की जाती है। माँ ब्रह्मचारिणी ने बहुत तप करके भगवान शिव को पाया था, इसलिए विद्यार्थियों को माँ की पूजा अवश्य ही करनी चाहिए। हमें जो भी मिलता है बहुत परिश्रम से मिलता है, चाहे वो छोटे से छोटी चीज़ हो या बड़े से बड़ी चीज़ हो। और माँ ब्रह्मचारिणी ही हमें ये शक्ति देती है कि हम परिश्रम करें। इसलिए आज के दिन माँ ब्रह्मचारिणी की पूजा सफ़ेद फल और सफ़ेद मिठाई से करनी चाहिए। माँ को सफ़ेद वस्त्र बहुत ही प्रिय हैं और माँ ने इतना तप किया था कि माँ का रंग बिल्कुल काला पड़ गया था और माता जी के मुख से निकल गया था। जब माता जी की माँ ने देखा कि इतनी किशीन ब्रह्मचारिणी माता हो गई है तो उनके मुंह से उई माँ निकल गया था। इससे माँ का नाम उमा पड़ा और माँ का नाम अपर्णा भी है, क्योंकि माँ ने जब दस हजार वर्ष तक तपस्या की तो आखिर में उन्होंने पत्ते खाना भी छोड़ दिया था, इसलिए माँ का नाम अपर्णा भी पड़ा है। इस दिन मंदिर जाकर अगर कोई विद्यार्थी माँ को सफ़ेद मिठाई और सफ़ेद फल केला अर्पण करता है और सेब अर्पण करता है तो जो विद्यार्थी आजकल असफल ही होते रहे हैं वो भी सफलता का मुंह देख सकते हैं। ब्रह्मचारिणी माता सभी सुखों को निरोगी काया को देने वाली है। बोलो ब्रह्मचारिणी माता की जय।